हेलो दोस्तों, आज के इस video में आप सीखने वाले हैं Yono SBI से mobile recharge kaise करेंगे। दोस्तों अगर आप Yono SBI यूज़ करते हैं, Yono SBI चलाते हैं, तो आप अगर आप चाहते हैं Yono SBI से मोबाइल रिचार्ज करना, यानी आप यहां पर किसी भी मोबाइल को रिचार्ज कर सकते हैं Yono SBI application के थ्रू। तो सिंपली यहां पर Yono SBI से मोबाइल को रिचार्ज करने के लिए सिंपली आपको अपना Yono SBI application को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर कुछ सेकेंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। सिंपली क्या करेंगे, आपको यहाँ पर देखने मिलेगा लॉगिन यूजिंग एमपिन, यानी आपको अपना एमपिन डालकर यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना एमपिन डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना एमपिन डाल के, जैसे एमपिन डालेंगे, डालने के बाद यहाँ पर आपको लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप Yono SBI में सक्सेसफुली यहाँ पर आप लॉगिन कर चुके होंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों अगर आपने अभी तक अपना Yono SBI में रजिस्ट्रेशन नहीं किए, अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किए, तो इसके लिए अलग से एक video बना दिया हूँ। इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप जान सकते हैं Yono SBI में फर्स्ट टाइम कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे अपना यूजर नेम पासवर्ड क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर अपना Yono SBI में लॉगिन करने के बाद यहाँ पर मोबाइल रिचार्ज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर देखने मिलेगा योनो पे। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस योनो पे पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो मोबाइल रिचार्ज करने का जो ऑप्शन है यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब नई तरीके से आपको अपना मोबाइल को रिचार्ज करना, तो यहाँ पर रिचार्ज करने के लिए सिंपली आपको देखने मिलेगा भीम यूपीआई। बस क्या करेंगे, आपको भीम यूपीआई पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या करेंगे, वाइल यूजिंग the app पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप मोबाइल को रिचार्ज करने के लिए आपको अपना एक भीम यूपीआई क्रिएट करना होगा, एक आईडी यहां पर क्रिएट करना होगा। एक बार अपना आईडी बना लेंगे, उसके बाद आपको दोबारा आईडी बनाने की जरूरत नहीं है। यानी मोबाइल को रिचार्ज करने के लिए आपको एक भीम यूपीआई आईडी क्रिएट करना होता है। तो सिंपली आप देखेंगे यहाँ पर क्रिएट, बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस क्रिएट पर क्या करेंगे, यहाँ पर क्रिएट या यूपीआई प्रोफाइल इस जगह क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सिम आ जाएगा, यानी सिम वन पे लगा हुआ, सिम वन पे इस तरह से देखने मिलेगा आपको। यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे सिम वन पे है, सिम वन पे आप क्या करेंगे, क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वेरीफाई किया जाएगा, आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे। देखेंगे वेरीफाई your mobile number, तो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद यहाँ पे आपके नंबर पर ओटीपी आएगा और ऑटोमेटिक यहाँ पर आपका वेरीफाई हो जाएगा। आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे वेरीफाई हो रहा है, लोडिंग ले रहा है। आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करना, आपको पैसेंस रखना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा सेलेक्ट अकाउंट नंबर। तो सिंपली क्या करेंगे, आपको सेलेक्ट अकाउंट नंबर इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर आ जाएगा। देख सकते हैं लास्ट वाला फोर डिजिट यहाँ पे शो हो रहा है। बस क्या करेंगे, आपको सिंपली इस जगह आप टिक करेंगे, यहाँ पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा अकाउंट यहाँ पर फिलअप हो चुका। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे में देखेंगे आपको देखने मिलेगा नेक्स्ट का बटन। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे लोडिंग लेगा, आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका यूपीआई पिन पूछ रहा है, यानी आपका जो भी यूपीआई पिन होगा यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, आपको अपना यूपीआई पिन यहाँ पर टाइप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना यूपीआई पिन को टाइप कर लेता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर अपना यूपीआई पिन टाइप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे आपको राइट का ऑप्शन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस राइट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे। देखेंगे you have successfully verified UPI PIN. बस क्या करेंगे सिंपली आप ओके में क्लिक करेंगे। ओके में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना, सिंपली यहाँ से आप बैक आ जाएंगे। यहाँ पर आप क्या करेंगे सिंपली बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे आपको देखने मिलेगा बिल पे। यहाँ पर देखेंगे नीचे में आपको देखने मिलेगा बिल पे। बस क्या करेंगे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने मिलेगा। तो आपको सेकंड नंबर में देखने मिलेगा बिल पेमेंट एग्जिस्टिंग। बस क्या करेंगे सिंपली आपको बिल पेमेंट एग्जिस्टिंग पर क्या करेंगे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मोबाइल को रिचार्ज करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे रिचार्ज का एक ऑप्शन है। बस क्या करेंगे इस रिचार्ज बटन पर यहाँ पर नीचे में क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पर mobile recharge करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको देखने मिलेगा सेलेक्ट योर ऑपरेटर, यानी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जो भी मोबाइल को रिचार्ज कर रहे हैं, यानी उस जो सिम को रिचार्ज करना चाहते हैं उस जो सिम है वो किस कंपनी का है। यहाँ पर देखेंगे आपको सारा कंपनी आपको देखने मिल जाएगा, Airtel, B S N L, Docomo, M T L, Jio. तो यहाँ पर अपने अनुसार आपको चूज़ कर लेना। जैसे मैं जियो नंबर पर रिचार्ज करने वाला हूँ तो यहाँ पर जियो पर क्या करूँगा, यहाँ पर नीचे मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना, उस जियो नंबर को आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे, मोबाइल नंबर। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर को फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे अमाउंट। अगर आपको अपना रिचार्ज का अमाउंट पता है तो यहाँ पे अपना अमाउंट फिलअप कर सकते हैं। अगर आपको अमाउंट पता नहीं है तो यहाँ पर देखेंगे व्यू प्लान्स। बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस व्यू प्लान्स पर क्या करेंगे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके नंबर पर जो भी प्लान होगा सारा प्लान आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सारा प्लान देखने मिल जाएगा। जो भी प्लान का आप रिचार्ज लेना चाहते हैं आसानी से यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे टॉपअप है या एच डी पैक है, उसके बाद रिचार्ज है, इधर क्लिक करेंगे तो, तो यहाँ पे अपने अपने अनुसार आपको यहाँ पर चूज़ कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं टॉपअप रिचार्ज करने वाला हूँ। सिंपली यहाँ पर मैं 29 का एक रिचार्ज यहाँ पे जो कि इसमें 2.5 जीबी का डेटा मिलता है, तो यहाँ पर मैं इसको इसको यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा अमाउंट है यहाँ पर फिलअप हो चुका है। जितने रुपए का मैं यहाँ पे रिचार्ज करने वाला हूँ वो अमाउंट यहाँ पर फिलअप हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे नेक्स्ट का बटन है। बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने यहाँ पर नीचे में देखेंगे कंफर्म का बटन आ चुका है। बस क्या करेंगे इस कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा। जो नंबर बैंक अकाउंट से लिंक होगा उस नंबर पर ओटीपी आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है। मैं अपना ओटीपी यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर अपना ओटीपी फिलअप करने के बाद सिंपली क्या करेंगे, आपको नीचे में देखेंगे सबमिट, बस क्या करेंगे सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा। उसके बाद देखेंगे ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली पेमेंट इतना इतना, यानी मेरा जियो नंबर पर यहाँ पर सक्सेसफुली रिचार्ज हो चुका है। यहाँ पर आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मुझे एसएमएस भी आ चुका है कि आपके नंबर पर यहाँ पर सक्सेसफुली 29 यानी उनतीस रुपये का यहाँ पर रिचार्ज हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से Yono sbi से किसी भी कंपनी का सिम को यानी किसी भी मोबाइल नंबर को आप आसानी से रिचार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना, कुछ क्वेरी तो कमेंट बॉक्स कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।